मित्रों, यदि हाथ में मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा दोनों पास पास हैं, यानी कि दोनों के बीच में ज़्यादा गैप नहीं है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ऐसे लोग बहुत समझदार और सुलझे हुए व्यक्तित्व वाले होते हैं। ये लोग बहुत प्रैक्टिकल सोच वाले होते हैं। ये लोग अपने जीवन में सबसे पहले अपनी उन्नति पर, अपनी सफलता पर ध्यान देते हैं और जब खुद सफल हो जाते हैं, खुद अच्छा खासा पैसा कमा लेते हैं, तो फिर उसके बाद अपने रिश्तेदारों की या फिर अपने घर परिवार के लोगों की सहायता करते हैं। लेकिन जब तक ये लोग खुद सफल नहीं हो जाते, खुद अच्छा खासा पैसा नहीं कमा लेते, तब तक अपने रिश्तेदारों को या फिर अपने घर परिवार के लोगों को भी भूल जाते हैं। कभी-कभी तो ये लोग पैसे कमाने में या फिर सफलता पाने में इतने ज़्यादा व्यस्त हो जाते हैं कि अपने घर परिवार में कोई शादी ब्याह हो या फिर कोई घटना घट जाए तो भी ये लोग नहीं जाते हैं। इसी कारण से इनके घर परिवार के लोग या फिर इनके रिश्तेदार इनको स्वार्थी समझते हैं, सेल्फिश समझते हैं। लेकिन एक्चुअल में ये लोग सेल्फिश नहीं होते हैं, ये लोग बहुत दिलदार होते हैं। लेकिन बात ये है कि ये लोग प्रैक्टिकल सोच वाले होते हैं। इन लोगों को पता होता है कि यदि हम खुद सफल नहीं हुए, हम खुद पैसा नहीं कमा पाए, तो फिर हम पैसे कमाने में दूसरे व्यक्ति की सहायता भी नहीं कर पाएंगे। और इन लोगों का सहायता करने का भी अपना तरीका होता है। जैसे यदि घर परिवार में किसी व्यक्ति की तबीयत खराब है तो ये लोग दिखावा नहीं करेंगे कि तुरंत अपनी परीक्षा छोड़ के, अपने दुकान छोड़ के, अपना मकान छोड़ के, सब कुछ छोड़ करके हॉस्पिटल में पहुंच गए। ऐसा नहीं करेंगे। ये लोग दिखावा करते ही नहीं हैं। ये लोग अपने तरीके से सहायता करते हैं। जैसे किसी की तबीयत खराब है तो उसको पैसा दे देंगे। ये जानते हैं कि उसको पैसे की ज़रूरत है तो पैसा दे देंगे, खुद वहाँ पर सब कुछ छोड़ के नहीं पहुँचेंगे। इन लोगों का स्वभाव ऐसा होता है कि ये लोग अंदर की बात को समझने वाले होते हैं। जैसे किसी व्यक्ति के घर में कोई घटना हो गई, कोई समस्या हो गई, तो ये लोग उसके घर पे तुरंत दिखावा करने के लिए, चाय पीने के लिए पहुंचेंगे नहीं। ये लोग जाएंगे, उसकी सहायता करेंगे, या फिर नहीं भी जाएंगे तो भी पैसे के माध्यम से या फिर किसी और माध्यम से उस व्यक्ति की सहायता करेंगे। ये लोग दिखावा करने के लिए नहीं पहुंचेंगे। ये लोग बहुत प्रैक्टिकल सोच वाले होते हैं और इसी कारण से इनके रिश्तेदार या फिर इनके घर परिवार के लोग इनको स्वार्थी समझते हैं। लेकिन ये लोग स्वार्थी नहीं होते हैं, दिलदार होते हैं। ये लोग अपने जीवन में जब तक अपने पैर पर खड़े नहीं हो जाते तब तक ये लोग शादी भी नहीं करते हैं। जब तक ये लोग अपने पैर पर खड़े नहीं हो जाते, पूरी तरह से सफल नहीं हो जाते, तब तक ये लोग संतान भी उत्पन्न नहीं करते हैं। इतने ज़्यादा प्रैक्टिकल होते हैं। मतलब ये लोग पूरी तरह से जीवन की सच्चाई को समझने वाले होते हैं। इन लोगों को समझ पाना बहुत मुश्किल है क्योंकि ये लोग अपने तरीके से काम करते हैं। ये लोग बहुत समझदार, बहुत सुलझे हुए और प्रैक्टिकल सोच वाले होते हैं। ज़्यादा भावनाओं में नहीं बहते हैं। यदि किसी व्यक्ति पर दया भी आती है तो भी अपनी स्थिति को देख करके उसकी सहायता करते हैं, बिना मतलब के किसी भी चीज़ में नहीं पड़ते हैं। बहुत प्रैक्टिकल और सुलझे हुए व्यक्तित्व वाले होते हैं।
अंत में एक बात हम कह दें कि मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा पास पास हो, तब यदि मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा एक ही बन जाएं, दोनों मिलकर के एक ही रेखा बन जाएं, तो फिर ऐसा नहीं होगा, उसका फल अलग है। इस विषय पर हम बाद में भी बात करेंगे, लेकिन आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।